हाँ जी, तो कैसे हो आप लोग? मैं आपका नीलेश भी आप बहुत बहुत स्वागत करता हूँ इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे संदर्भ व्याख्या से संबंधित एक महत्वपूर्ण गद्यांश। आप लोग यहाँ देख सकते हो, हर साल ये परीक्षा में आप लोग के आता है। आप गद्यांश देख सकते हो, क्या है कि ईर्ष्या का यह अनोखा वरदान है, जिस मनुष्य के हृदय में ईर्ष्या घर बना लेती है वह उन चीज़ों से आनंद नहीं उठाता जो उसके पास मौजूद है, बल्कि उन वस्तुओं से दुख उठाता है जो दूसरों के पास है। और इतना रेखांकित अंश किया है, यानी इसी की व्याख्या करने को बोलेगा। आपके एग्जाम में ये छः मार्क में आएगा, ठीक है। तीन पर ये गद्यांश दे देगा और तीन ठे यहाँ पे प्रश्न दे देगा और तीनों का उत्तर देने का आपको दो दो मार्क्स। चलो तीनों प्रश्नों का हम लोग उत्तर देते हैं अच्छे से। मैं यहाँ पे पहले ही लिख रखा है, काफ़ी अच्छे से देख सकते हो ये संदर्भ रेखांकित अंश की व्याख्या और जो एक प्रश्न पूछा है यहाँ पे थर्ड वाला, ठीक है, उसका उत्तर, यानी तीनों प्रश्नों का उत्तर। चलो एक एक कर कर हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले देखो, आपको ये पहला प्रश्न होता है कि उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। हमेशा संदर्भ पूछता है, तो संदर्भ लिखने के लिए आपको पता होना चाहिए कि ये आपके किस चैप्टर से है और किसने लिखा है। तो देखो यहाँ ईर्ष्या, पहली ही पहली पंक्ति की पहला ही शब्द से आप पकड़ लोगे, भाई ईर्ष्या की बात कर रहे हैं, यानी आप लोग का एक चैप्टर है ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से, ठीक है, जिसको लिखा है रामधारी सिंह दिनकर, उसी का ये गद्यांश है। तो सिंपल, ये किसका गद्यांश है? ये ईर्ष्या तू न गई मेरे, मेरे मन जो चैप्टर है उसका, और लिखा है रामधारी सिंह दिनकर जी ने। तो आसानी से इसका आप संदर्भ लिख दोगे। तो संदर्भ कैसे लिखोगे, जो भी प्रश्नोत्तर संख्या हो आप डाल लेना अपनी कॉपी पे और वहाँ पे अ का उत्तर लिखना और संदर्भ हेडिंग डालकर उसमें आप लिख देना, ठीक है। कैसे लिखोगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के, या यहाँ आप प्रस्तुत के जगह निम्न भी लिख सकते हो कि निम्न गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के। लिखने का संदर्भ कई तरीका हो सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से, थोड़ा इसको इसको आप काला से लिख दोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, नहीं भी लिखते हो नीला से ही लिखते हो तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक, देखो यहाँ आप लेखक शब्द यूज करोगे क्योंकि यह गद्यांश है, अगर यही पद्यांश रहता तो रचयिता शब्द यूज करते, ठीक है। जिसके लेखक रामधारी सिंह दिनकर हैं, ऐसे लिख दोगे आप संदर्भ, इसका आपको दो मार्क मिल जाएगा, ठीक है मेरे दोस्त। तो संदर्भ हो गया। अब देखो इसका हम लोग व्याख्या करेंगे। व्याख्या के लिए क्योंकि सेकंड पूछा है रेखांकित अंश की व्याख्या में, ठीक है, रेखांकित अंश की व्याख्या करें, यानी ये जो रेखा नीचे खींचा है यहाँ तक खींचा है, तो यहाँ तक का ये जो लाइन मतलब लिखा है इसका हमें व्याख्या कर रहे हैं। देखो गद्यांश का तो व्याख्या करना आसान होता है, लेकिन जो भी आप पद्यांश पढ़ोगे ना, पद्यांश वाले, जैसे देखो इस प्रकार के ये पद्यांश मानुष हो तो वही रस खानी, तो इसका अच्छे से आपको अर्थ निकालना आना चाहिए। जिस तो इसलिए जितने भी आपके पद्यांश का चैप्टर है उनको अच्छे से सब पढ़ लेना, ठीक है।
चलो तो यहाँ पे देखो रेखांकित अंश की व्याख्या, चलो इसकी हम लोग व्याख्या करते हैं। देखो यहाँ पे क्या कहा आ, कहा जा रहा है कि ईर्ष्या का यही अनोखा वरदान है जिस मनुष्य के हृदय में ईर्ष्या घर बना लेती है। देखो जिस मनुष्य के हृदय में ईर्ष्या घर बना लेती है, तो ऐसा नहीं कि ईर्ष्या घर बनाने का मतलब यहाँ पे क्या है कि जिस मनुष्य के पास ईर्ष्या आ जाती है, कहने का ये मतलब है, ठीक है। वह मनुष्य क्या करता है कि वह उन चीज़ों से आनंद नहीं उठाता जो उसके पास है, बल्कि उन वस्तुओं से दुख उठाता है जो दूसरों के पास है। यानी कहने का मतलब यहाँ ये है कि जिस मनुष्य के पास ईर्ष्या आ जाती है, यानी जलन की भावना एक तरह से, ठीक है, दूसरों को देखकर ईर्ष्या करना, ठीक है, तो वह वह मनुष्य उन चीज़ों से, उन सभी चीज़ों से जो उसके पास है, ठीक है, चाहे वो कुछ भी हो, उनसे आनंद नहीं ले पाता, मतलब उनका उपयोग नहीं कर पाता, ठीक है, बल्कि दूसरों के पास जो भी चीज़ है उसको देखकर वो बार-बार दुखी होता है या दुखी रहता है। तो ये इसका अर्थ हुआ, ऐसे मतलब आप बनाकर लिख सकते हो। तो शुरू में थोड़ा रेखांकित अंश की व्याख्या हेडिंग डालकर ऐसे लिखोगे कि निम्न रेखांकित अंशों के माध्यम से रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि, ठीक है, या निम्न रेखांकित अंशों के माध्यम से लेखक कहते हैं कि, या लेखक बताते हैं कि, और उसके बाद लिखोगे ये इसका जो मैं बताया। तो देखो जैसे यहाँ पे लिखा गया है, एक मिनट, देखो यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या, और यहाँ पे देखो लिखा गया है कि निम्न रेखांकित अंशों के माध्यम से लेखक रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि, क्या कहते हैं कि ईर्ष्या का यह ईर्ष्या का यह एक ऐसा अनोखा वरदान है कि जिस मनुष्य के हृदय में यह वास कर लेती है, अर्थात जिस मनुष्य के पास ईर्ष्या आ जाती है, वह उन चीज़ों का आनंद नहीं लेता जो उसके पास है, बल्कि हमेशा उन चीज़ों के कारण दुखी रहता है या दुख उठाता है जो दूसरों के पास होती हैं। देखो बनाकर मैंने अपने हिसाब से लिख दिया है, तो इसका आपको दो मार्क मिल जाएगा, ऐसे इसकी व्याख्या कर दोगे तो, ठीक है। उसके बाद चलो अगला यहाँ पे और लास्ट हम लोग का यहाँ पे एक प्रश्न पूछा है, यहाँ पे देख सकते हो कि ईर्ष्या का अनोखा वरदान क्या है। ईर्ष्या का हमें अनोखा वरदान बताना है, ठीक है, कि ईर्ष्या का अनोखा वरदान क्या है। और बाकी चलो इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा अभी मैं आपको ये भी बता देता हूँ, इसका पीडीएफ और ये भी, ये जो लिखा हुआ नू इसका भी पीडीएफ आपको मैं दे दूंगा, अभी कहाँ मिलेगा अभी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। चलो पहले इस प्रश्न का उत्तर मैं आपको बता देता हूँ। ईर्ष्या का अनोखा वरदान क्या है, ये प्रश्न पूछा गया है। देखो यहाँ पे, तो इसका आप लोग उत्तर लिखोगे भाई ईर्ष्या का अनोखा वरदान क्या है। यहाँ पे बोला गया ना कि ईर्ष्या का वही अनोखा वरदान है कि जिस मनुष्य के हृदय में ईर्ष्या वास कर लेती है यानी आ जाती है, वह उन चीज़ों से आनंद नहीं उठाता जो उसके पास है, बल्कि दूसरों के पास जो चीज़ें हैं उनको देखकर वो हमेशा दुखी रहता है। तो सिंपल इसको लिख दोगे कि ईर्ष्या का यह अनोखा वरदान है, ठीक है, ईर्ष्या का अनोखा वरदान यह है कि, ठीक है, जिस मनुष्य के हृदय में वास कर लेती है वह उन चीज़ों से आनंद नहीं ले पाता जो उसके पास है, बल्कि उन चीज़ों से दुख उठाता है जो दूसरों के पास है। ऐसे लिख दोगे तो इसका आपको दो मार्क मिल जाएगा, ठीक है। तो दो दो चार दो छः मार्क आपको मिल जाएगा यहाँ पे गद्यांश का आपको संदर्भ व्याख्या और एक जो ये प्रश्न है उसका उत्तर देने का। हालांकि आपके एग्जाम में दो गद्यांश दिया रहेगा, दो में से चूज कर आपको एक ही करना होगा, ठीक। चलो, तो ये किसी ना किसी पेपर सेट में आएगा, निश्चित है। बाकी इसका आपको पीडीएफ कहाँ मिलेगा, ये इस गद्यांश को मैं ऐड कर दूंगा, ठीक है, और नीचे ये लिखा है तो ये भी ऐड हो जाएगा, और इसका भी हमारी ऐप है एक, मैं आपको बताना चाहूँगा, उसको आप डाउनलोड कर लेना, U P M S P study कर कर हमारी ऐप है, ठीक है, प्ले स्टोर पे मिल जाएगी या इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, ठीक है, आप डाउनलोड कर लेना। और वहीं पे आपको जाओगे रजिस्ट्रेशन कर कर तो होम स्क्रीन पे कई सारे सेक्शन दिखेंगे, उसी में नीचे आपको पीडीएफ क्लास नोट्स का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करोगे तो यूट्यूब वीडियोज़ पीडीएफ लिखा होगा, उस पर मतलब क्लास टेन पे क्लिक कर कर करोगे तो यूट्यूब पीडीएफ का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करोगे तो उसमें हिंदी वाले में जाओगे तो ये पीडीएफ मिल जाएगा। और वहीं पे हमने पेड कोर्स में लॉन्च किया है लक्ष्य बैच, जी हमारे दोस्त लक्ष्य बैच, जिसमें आपको आपके सारे के सारे 2023 के और 2024 के हर एक सब्जेक्ट के, हिंदी के 2023 के सातों कोड के, 2024 के सातों कोडों के, मैथ के 2023 के सातों कोडों के, 2024 के सातों कोडों के, यानी हर एक सब्जेक्ट के 14-14 पेपर का अच्छे से इस बैच में वीडियो सॉल्यूशन, ठीक है, और हर एक वीडियो मतलब जो हम लोग पेपर का सॉल्यूशन कर रहे हैं उसका पीडीएफ में भी सॉल्यूशन मिलेगा, जिससे आप एक बार वीडियो देख लो और पीडीएफ से बार बार रिवाइज करते रहो। और हर एक पेपर का टेस्ट भी, यानी 20-20 क्वेश्चन का वहाँ पे टेस्ट भी लगभग आपको मतलब जनवरी तक आपको वहाँ 100 प्लस टेस्ट मिल जाएंगे। तो ये सब चीज़ें आपको लक्ष्य बैच में मिलेंगी और मात्र कितने में, निन्यानवे रुपये में, ठीक है मेरे दोस्त। तो वहाँ आप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पेड कोर्स में जाओगे तो लक्ष्य बैच आपको मिलेगा, वहाँ पे पेमेंट कर कर आप ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी दिक्कत हो, ये हम मेरा नंबर है पचासी बयालीस छियासी चौंसठ छियालीस, आप इस पे व्हाट्सअप कर सकते हो, कोई भी समस्या हो, कोई भी दिक्कत हो तो, ठीक है, पेड कोर्स से रिलेटेड। चलो भाई, तो ये रहा हम लोग का संदर्भ व्याख्या से संबंधित एक काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न। आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और अपने सारे दोस्तों में इस वीडियो को शेयर भी कर देना। चलो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.